चलो फ्रेंड्स अब सुनो, पहला सवाल जो बच्चे अब अकाउंट्स का एग्ज़ाम देने जा रहे हो ना भाई, मुझे बहुत सारे बच्चे बार-बार एक मैसेज कर रहे थे, सर आंसर शीट का पैटर्न समझा दो। ठीक है, पहले मैंने सोचा, मैंने कहा चल यार इसके ऊपर बच्चों को ना थोड़ा एक्सप्लेनेशन दे दें एग्जाम के एक दिन पहले। पहली बात याद रखना, ये आपकी आंसर शीट में 32 पेज होंगे। ठीक है, पेज नंबर 1 से लेकर 16 तक तो बेटा ऐसे लाइंस वाले पेज होंगे जो आपको नजर आ रहे हैं। पहले जरा समझ लेना बेटा, अपने +2 में बोर्ड्स में हम लोगों ने आंसर कैसे करना सी। बच्चे लेट ज्वाइन कर रहे हैं, मैंने पहले भी कहा था कि बहुत सारे बच्चे भाई लेट ज्वाइन करेंगे। एंड बच्चा प्लीज़ अपने ना कैमरास प्लीज़ ऑन करना, कैमराज ऑफ मत रखना प्लीज़ अपने कोई भी। ओके, सो 1 से लेकर 16 तक दोस्तों आपका पहले पेज रहेगा, जैसा आप ये देख सकते हो, ये सारे आपके 1 से लेकर 16 तक पेज ऐसे मार्क्ड लाइन शीट्स वाले पेज होंगे। ठीक है, पहले तो दोस्त इसको समझ लो सारे अच्छे से। 16 के बाद ये जो पेज नंबर सतारह, 17 से शुरू होता है, 17 से लेकर आप देखोगे अप्रॉक्सीमेटली आई थिंक 24 पेज तक आपको, यस 24 पेज तक आपको दे रखा है जर्नल का फॉर्मेट, राइट। उसके बाद ध्यान से मेरी बात समझिएगा, फिर आपके पास 25 से लेकर लास्ट तक, दैट मीन्स 32 तक आपको दे रखा है सारा लेजर का फॉर्मेट। सो, मैं कहना क्या चाहता हूं आपको, आपका जो आंसर शीट होगी उसको हम लोग दोस्त 3 पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं। ठीक है, 3 पार्ट्स। फर्स्ट पार्ट आपके लाइंस वाले पेजेस हैं, पेज नंबर 17 से लेकर 24 आपका जर्नल का फॉर्मेट है फ्रेंड्स, और पेज नंबर 25 से लेकर 32 आपके पास late joiners, late joiners, late joiners, ledger का फॉर्मेट है, याद रखना। ठीक है, अब मुद्दा यह है दोस्त, हमने आंसर कैसे करना है। सपोज अब फॉर एग्जांपल इसमें ना आपके पास आंसर ऑप्शन करने के दो ऑप्शंस हैं, पहले समझ लेना। एक बच्चा कहता है सर मेरे को ना ये 17 से लेकर 34 चाहिए ही नहीं, अ, 24, और उसके आगे मैं सारे फॉर्मेट्स खुद बना लूँगा। तो पहला रूल याद रखो, मैं बड़े प्यार से आपको समझा रहा हूँ। Rule number 1, if you don't want to use, if you don't want to use journal का फॉर्मेट और लेजर।
then ignore it. आप इसको सिंपली इग्नोर कर सकते हो। अब बच्चा बोलेगा सर क्या हमारे मार्क्स कटेंगे? नहीं, नहीं कटेंगे। तो इसमें सिर्फ आपको क्या होगा, एफर्ट क्या है इसमें दोस्त, तुम्हारा एफर्ट क्या बढ़ेगा, तुम्हारा एफर्ट बढ़ेगा दोस्त वो ये कि तुम्हें फॉर्मेट्स खुद बनाने पड़ेंगे, फॉर्मेट्स खुद बनाने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये तुम्हारा एफर्ट लगेगा इसके अंदर, और हो सकता है उसमें टाइम वेस्ट। तो जो पहला सवाल बच्चे का, सर हम लोग वहां पर फॉर्मेट बनाएं या इग्नोर कर दे। देखो अगर तुम फॉर्मेट खुद बना सकते हो तुम्हें जर्नल लेजर के फॉर्मेट्स नहीं चाहिए, इग्नोर कर सकते हो, सारा कुछ तुम पहले 16 पेज में कंप्लीट कर सकते हो। दूसरा रूल याद रखो, रूल नंबर 2। अब रूल नंबर 2 क्या है दोस्तों, कि हमारे पास याद रखिएगा एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, try to answer each question on one page and start the new question on a fresh page. तो ये याद रखना बच्चा, पहले तो क्या करें, कोशिश करो जब भी नया क्वेश्चन कर रहे हो फ्रेश पेज से स्टार्ट करो, ठीक है। और आप क्या करोगे भाई, कोशिश करो छोटा क्वेश्चन है, जैसे मान लो सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाना आ गया, या मान लो जैसे फॉर एग्जांपल कोई आपका बिल्डिंग फंड का क्वेश्चन आ गया, तो एक ही पेज में करो, थोड़ी जगह बचती छोड़ दो, टेंशन मत लो। अब अगर मान लो तुम कभी कोई कर रहे हो सम, सपोज कर लो तुम कोई सम कर रहे हो और वो सम तुम्हारा दूसरे पेज में कैरी फॉरवर्ड होता है, एग्रीड, तुम क्या करो, तीसरा क्वेश्चन कोशिश करो फ्रेश पेज से स्टार्ट करो। प्रैक्टिकल जैसे करना चाहिए। तो इसको हम कहते हैं this is the best way to do practicals. Practicals करने का सबसे अच्छा तरीका होता है ये, राइट, ठीक है। आप लोगों का सवाल था ना सर पेपर कैसे करना है, मैंने कहा मैं बता दूंगा आराम से, टेंशन मत लो। अच्छा, रूल नंबर 3 याद रखो। अब बच्चा कहता है sir I want to use journal and ledger formats because it actually saves my time, I want to save time, मेरे को वो लाइन लून खींचने का इतना झमेला नहीं करना। दोस्त एग्रीड, अगर तुम ये चाहते हो कि तुम लाइन खींचने से बचना चाहते हो, एग्रीड, मान ली तुम्हारी बात, करो, लाइन खींचने से बच जाओ, फिर उसका आंसर करने का तरीका क्या है, मेरी बात को समझो। सपोज कर लो तुमने क्वेश्चन करा और सपोज कर लो वो क्वेश्चन तुम्हारा फॉर एग्जाम्पल डिबेंचर्स का है, ठीक है। मान लो जैसे एक क्वेश्चन आया, क्वेश्चन नंबर एट डिबेंचर्स का, ठीक है, उसके एक पार्ट में सपोज कर लो तुम कुछ थ्योरी लिख रहे हो, मान लो डिबेंचर के एक पार्ट में तुम कुछ थ्योरी लिख रहे हो। अब डिबेंचर का सेकेंड पार्ट जो है उसका तुम्हें जर्नल बनाना पड़ेगा। तुम क्या करोगे, सीधा तुम यहां पर आओगे और बहुत तरीके से ऐसे लिखोगे कि भाई एक पार्ट मैंने एट का वहां पर कर दिया, अब एट का ऐसे लिखना है, क्वेश्चन नंबर एट पार्ट टू, ठीक है, डिबेंचर्स का मैं यहां पर जर्नल बना रहा हूं, right. This is the best way to answer. And guys please यहां पर अच्छे से स्पेसिफाई करना answer to question number eight. और मेरी सलाह मानो, जब तुम थ्योरी लिख रहे हो ना, ऊपर मेंशन कर दो for answer to question number eight part two refer to page number seventeen, या प्लीज सी पेज नंबर सेवनटीन। सबसे अच्छा तरीका है, मतलब इससे क्या होगा, एग्जामिनर को पता होगा कि तुमने बेटा यहां पर जर्नल के फॉर्मेट को यूज करा है। I hope it's clear to everyone, ठीक है। तो बच्चा ये चीजें करो। अब ये भी पॉसिबल है, जैसे हम कहते हैं आप आधा सम जर्नल का और आपको बोल दे loss on issue of debenture account बनाओ, बोलता ना एक लाइन का बनाने को बोल दे। अब उसमें क्या है, मान लो आधा सम जर्नल का है, फ्रेश पेज लिया मैंने, सपोज कर लो एक क्वेश्चन टेन आ गया कोई आपके पास जिसमें लेजर और जर्नल दोनों हैं, तुम उसका जर्नल बना लो। क्वेश्चन टेन जर्नल एंट्रीज यहाँ पे कर ली, कर ली, ठीक है। अब इसको कंक्लूड करना है, तुमने इसका एक पार्ट लेजर पे लेकर आना है, तुम लेजर पे लेकर आओगे। अब सपोज कर लो लेजर का जब तुम पार्ट लेकर आते हो तो तुम यहां लिखोगे क्वेश्चन नंबर टेन कंटिन्यूड और वहां पर लेजर अकाउंट शुरू करते, राइट। जहां पर वो उसका जर्नल एंड करोगे नीचे लिख देना for ledger please see page number twenty five. तो गाइस ये तीन रूल्स हैं जो आपको फॉलो करने चाहिए अपना एग्जाम करने के वक्त, राइट। और कोई सवाल किसी के मन में है तो पूछो। हाँ जी।
अच्छा अब एक चीज़ और, भाई मेरे दोस्त ने एक अच्छा सवाल पूछा, कहता है सर अगर मान लीजिए जर्नल का क्वेश्चन आ गया और मुझे वर्किंग नोट भी बनाना है, तो दोस्त मैं तुम्हें क्या बोलूँगा, तुम इतनी टेंशन मत लो यार, तुम यहाँ पर जर्नल के अंदर अपना एंट्रीज कर ली और यहाँ पर तुम एक लाइन खींच लो और इसी के नीचे तुम वर्किंग नोट शुरू कर सकते हो और तुम्हें कोई भी तुम्हारे मार्क्स इसके नहीं कटेंगे। ठीक है। हाँ जी बच्चा, भाई ये भी सवाल ठीक है। वो कह रही कहती सर जर्नल एक्स्ट्रा मिल जाएगा, चाहिए होगा तो बेटा एक्स्ट्रा शीट वहाँ पे मिलना थोड़ा सा मुश्किल है। ठीक है, मैं आपको सच बताऊँ तो नहीं मिलने वाली। तो आप ये बत्तीस पेज में अपना काम करो। वैसे आपको एक बात बताऊँ, अकाउंट्स के लिए बत्तीस पेज भी बहुत ज़्यादा है ऑनेस्टली। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि आपको नहीं आता दोस्तों, बट एक्चुअली में thirty two pages are more than sufficient. मैंने इसलिए बोला आराम से करो यार। देखो अगर आप एक क्वेश्चन एक पेज पे भी करते हो ना, बड़े आराम से आपके थर्टी टू पेजेस यूटिलाइज हो जाएगा और बड़ा नीट रहेगा। एंड जो भी सपोज कर लो आप लाइंस बनाओगे, मान लो एक बच्चा कहता है सर मेरे को ना फॉर्मेट ही बनाना है, मेरे को तो सर ये सब पंगे में जाना ही नहीं है, कोई बात नहीं चलेगा। फिर बच्चा ये जो तुम लाइंस ड्रॉ करोगे ना फॉर्मेट की, please use pencils and scale, इसको पेन से मत ड्रॉ करो, ठीक है, मेक इट नीट थोड़ा सा। हाँ जी, एनी मोर फर्दर क्वेश्चंस बेटा? अगर जैसे चलो भाई ये भी सवाल जेन्युइन है, मैंने इसलिए इसको लाइव क्लास में रखा, बच्चों के सवाल आते हैं, कहता सर डेट का कोई काम नहीं है, नील ब्लैंक, कोई बात नहीं चलेगा, डेट का कोई काम नहीं है चलेगा। अच्छा अब ये भी सवाल जेन्युइन है भाई, अच्छी बात है, बच्चे सारे सही पूछ रहे। सर अगर लेजर में मान लो तीन पार्टनर्स आ गए फॉर एग्जाम्पल, अब पार्टनर में तो एक ही फोलियो दिया हुआ है, अब क्या करें हम लोग? ठीक है, देखो दोस्त तुम्हारे पास दो ऑप्शन है। नंबर वन, ऑप्शन वन, तुम यहां पर पार्टनर्स कैपिटल के दो कॉलम पेंसिल से और बना दो, ठीक है, एक आसान ऑप्शन। नहीं तो तुम पार्टनर्स कैपिटल ऊपर लाइन वाली शीट्स में बना लो, राइट। मतलब मेरा कहने का मतलब ये है, अगर तुम जर्नल लेजर का फॉर्मेट बना रहे हो ना या यूज कर रहे हो, तो बस खाली क्लियरली मेंशन कर देना कि भाई refer to this particular page या please see this particular page, because examiner should know कि आपने आधा सम यहां करा है और आधा सम आपने फॉर्मेट्स में करा है। जैसे अब सपोज कर लो आपने रीवैल्यूएशन अकाउंट बना लिया, अब आपको पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाना है। अब जब आप पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बना रहे हो तो आप ए बी सी ऐसे करके यहाँ स्टार्ट कर सकते हो। इज दैट क्लियर बच्चा? Any more questions we have? हाँ जी
सर।
बेटा अब जैसे मान लीजिए आपको मैंने क्या बोला, आपने रीवैल्यूएशन बनाया तो एक लेजर पूरा रीवैल्यूएशन के लिए यूज करो और पार्टनर्स कैपिटल के लिए फ्रेश लेजर यूज करो। मतलब क्या करना है, अगर आपने सपोज इस लेजर को यूज करके आपने रीवैल्यूएशन बनाया है तो मैं बच्चों को रिकमेंड क्या करूंगा कि भाई अगले पार्टनर्स कैपिटल आप नेक्स्ट लेजर में यूज करें। Don't make it in the same, right? हाँ जी, any more questions we have? Any more further questions? हाँ जी बच्चा, बैलेंस शीट आप लेजर में ड्रॉ कर सकते हो। बैलेंस शीट में क्या है बच्चा, एक टी शेप भी बनाना है, तुम ऊपर भी बना सकते हो, वो तुम्हारी इच्छा है। वैसे तो इनकम एक्सपेंडिचर भी तुम लेजर में ड्रॉ करके बैलेंस शीट भी यहाँ ड्रॉ कर सकते हो। बस खाली जब ड्रॉ करोगे तो यहाँ पर पर्टिकुलर्स कट करके लाइबिलिटीज लिख देना, बस इतनी सी बात है। और यहाँ पर पर्टिकुलर्स कट करके एसेट लिख देना। यस बच्चा, और बताइए। ओके, ये भी सवाल जेन्युइन है। पर क्वेश्चन टाइम कितना देना है, ये बड़ा जेन्युइन सवाल है। देखो बच्चा, मेरी एक सलाह मानना, अब आती टाइम लिमिट की बात, टाइम मैनेज कैसे करें? गुड भाई, हमारे पास बच्चा दो घंटे हैं। दो घंटे का मतलब कितना हो गया बच्चा? 120 मिनट्स, राइट? अच्छा, अब आपको ये चीज पता है, हमारे पेपर में तीन तरह के सवाल होंगे, लॉन्ग, मीडियम और शॉर्ट। इसको हम बोलते हैं वेरी शॉर्ट, समझ रहे हैं? कोई भी लॉन्ग क्वेश्चन को, कोई भी लॉन्ग क्वेश्चन को एवरेज मेरे हिसाब से मैक्सिमम से मैक्सिमम 10 टू 15 मिनट्स के ऊपर मत लगाओ। 15 मिनट कम से कम आप एक सवाल को लगाइए, ठीक है? मैं कहता हूं 15 मिनट, 15 मिनट मैं बोल रहा हूं, आप 20 लगाओगे, ठीक है? बट आपको एक चीज बताता हूं, अगर तुम जेन्युइन तरीके से करोगे तुम्हारा 15 मिनट में एक सवाल बहुत आराम से हो जाएगा, ठीक है? Medium question should not take 5 to 10 minutes and short question should be done in less than 5 minutes. It should be done in less than 5 minutes.
ठीक है, अब एक और जो बच्चों का बड़ा कॉमन सा सवाल आता है, सर पेपर स्टार्ट कहाँ से करें? पहली बात, तुम ना पेपर को रैंडमली कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तुम ये नहीं करना कि मेरे को पहले वन से ही शुरू करना है, ऐसा कुछ नहीं है। cbsE ऐसा कोई रूल नहीं बनाता, पेपर तुमने वन से ही शुरू करना है। कहता तेरे को जो अच्छा लगता तो शुरू कर, बस खाली ये मत करना कि भाई अगर मान लो आधा क्वेश्चन करके नीचे दूसरा शुरू कर दिया, ऐसा मत करना, बस खाली काम वो थोड़ा प्रेजेंटेशन खराब करती है। तुमने करना क्या है दोस्तों, मेरी बात को समझो। तुमने क्या करना है, तुम क्या करोगे, सपोज कर लो तुमने लॉन्ग मीडियम शॉर्ट करा, मेरी बात मानो जब आप एग्जामिनेशन हॉल में एंटर करते हो या फ्रेश, पहले जितने लॉन्ग क्वेश्चन है ना अटेम्प्ट कर लो। लोग बोलते हैं पहले शॉर्ट अटेम्प्ट करो, मैं मना करता हूं। क्यों? क्योंकि जब लास्ट में घबराहट होती है ना, तो घबराहट में ये जल्दी हो जाएगा, ये छूट जाएगा तुमसे, लॉन्ग छूट जाएगा, शॉर्ट छूटेगा नहीं। क्योंकि शॉर्ट के लिए तुम्हें दिमाग कम चाहिए। अगर तुम्हारा दिमाग थका भी होगा ना उस टाइम पे, तब भी तुम शॉर्ट कर लोगे। लॉन्ग में अगर तुम फंस गए ना, अच्छा एक चीज और, मान लो तुम लॉन्ग कर रहे हो, तुमने देख लिया लॉन्ग एक क्वेश्चन पंद्रह मिनट से ज्यादा लग रहा है, वहीं पे इनकम्प्लीट छोड़ के अगले पे आ जाओ, उसमें आधा घंटा मत लगाना शुरू कर देना। This is the biggest law which normally student commit in the exam. बच्चा ये बहुत बड़ी गलती करता है। अगर तुम्हें लग रहा है कि भाई साहब पंद्रह मिनट के अंदर मेरा सवाल वहां पर नहीं हो रहा है, जितना करा है छोड़ दो, बाकी बाद में देख लेना। कुछ भी करो, मैक्सिमम ये सारा कुछ प्लान करो कि सौ मिनट में तुम पेपर खत्म करोगे और हो जाएगा, याद रखना। सौ मिनट क्यों बोल रहा हूं, लास्ट के ट्वेंटी मिनट्स तुमने जो छोड़ा है और रिवीजन के लिए उसको जरूर रखना। ट्वेंटी मिनट्स लास्ट के जो छोड़ दिया उसको कंप्लीट करना या रिवीजन के लिए। याद रखो अकाउंट्स का पेपर अगर तुम तरीके से कर रहे हो तो सौ मिनट में पॉसिबल है दोस्तों। It is possible in hundred minutes. Gautam ji आप कुछ पूछ रहे थे। हाँ जी बच्चा। अच्छा भाई आपको रीडिंग टाइम मिलता है, सारे बच्चों को पता है। अब बच्चा बोलता है सर जाते शुरू कर दूं? नहीं, मेरी बात समझो, पहले जब वर्कआउट करते हैं ना भाई, वार्म अप करते हैं, वार्म अप नहीं करोगे तो मसल इंजरी हो जाएगी, समझ गए मेरी बात? ठीक है, तो रीडिंग टाइम मिला ना भाई, उसको यूटिलाइज करो और उसमें प्लान बनाओ कि मेरे को क्या क्वेश्चन आता है, पहले मेरे को अटेम्प्ट कौन सा करना है, और जो मेरे को थोड़ा लग रहा है कि हल्का सा वीक है इसको मैं लास्ट में छेड़ूंगा, क्योंकि जो वीक वाले को पहले छेड़ा बड़ा कॉन्फिडेंस लो हो जाएगा, कॉन्फिडेंस लो हो जाएगा इंसान का। कॉन्फिडेंस लो मत करना पेपर में, वरना जो आता होगा वो भी छूट जाता है।
गौतम जी आपने सुनी मेरी बात? सारे बच्चे समझ गए भाई? कॉन्फिडेंस लो नहीं करना। हाँ जी, ओके गाइस, अब जैसे मान लीजिए आपने कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट करा, ठीक है, दीदी बोलती बोलती सर कैश फ्लो का क्वेश्चन अटेम्प्ट करते, मैं आपको बता देता हूं बेटा, ज़्यादातर कैश फ्लो का क्वेश्चन जो आने का चांस है वो आने का चांस है सी एफ ओ ए निकालना, याद रखना। उनका ज़्यादा फोकस होगा ऑपरेटिंग एक्टिविटी निकालना, ठीक है, याद रखिएगा। तो आपने ऑपरेटिंग एक्टिविटी पे फोकस कर लो, अगर तुम्हारी ऑपरेटिंग सही है तो तुम्हारी इन्वेस्टिंग फाइनेंसिंग अपने आप ही सही आ जाती है। अपने ऑपरेटिंग पे फोकस करो सिर्फ, C F O A, cash flow from operating activity. Is that clear everyone? Okay, I hope बेटा सारे बच्चों को कहानी समझ में आ गई होगी।